हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमने क्वेश्चन लिया है ये क्वेश्चन क्लास नाइन की मैथ से chapter number one number system से लिया गया है। बेसिकली ये भले ही क्लास नाइन्थ का क्वेश्चन हो, जितने भी बच्चे अलजेब्रिक के क्वेश्चन करते हैं उनके लिए ये इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से समझने के लिए video पूरा देखिए, उसे जरा भी स्किप मत कीजिए। video पसंद आए तो video को लाइक कर दीजिए, दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। तो चलिए फिर क्वेश्चन को शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा गया है। क्वेश्चन है हमारे पास, find the remainder four x cube minus twelve x square plus fourteen x minus three is divided by two x minus one. देखो ये हमारे पास एक पॉलिनोमियल है और इसे हमें डिवाइड करना है इससे, ठीक है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। वैसे तो इस क्वेश्चन को हम दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, एक डिवीजन मेथड से और एक जो उसकी वैल्यू है उसको पुट करके, यानी कि फैक्टर थ्योरम से। तो हम दोनों तरीका करके बताएंगे। पहले हम डिवीजन मेथड से करके बताएंगे और बाद में हम फैक्टर थ्योरम करके बताएंगे, और आप बताइएगा कि दोनों में से आपको कौन सा सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। तो चलिए करते हैं इसे। और सबसे पहले डिवाइड करेंगे। देखो टू एक्स माइनस वन, ये हो जाएगा हमारे पास four x cube minus twelve x square plus fourteen x minus three, okay. और इधर हमारा हो जाएगा कोशिएंट, ठीक है। तो सबसे पहले करेंगे क्या, देखो इस टर्म में, यानी कि ये जो फर्स्ट टर्म होता है, हम इस फर्स्ट टर्म में इससे डिवाइड कर देंगे, four x cube divided by two x. तो इस एक्स से इस एक्स का पावर फिनिश हो जाएगा और टू वन जा टू, टू टू जा फोर हो जाएगा। तो यहाँ पर बच गया टू और एक पावर कम हो गया तो यहाँ बच गया एक्स स्क्वायर। अब बोलो सर आपने डिवाइड किया क्यों? तो ये जो आता है ये हमारा कोशिएंट आता है। क्या आता है? कोशिएंट। तो हम यहाँ पर राइट कर लेंगे कोशिएंट में टू एक्स स्क्वायर, यानी हमने कोशिएंट फाइंड करने के लिए डिवाइड किया ताकि ये हमें पता चल जाए कि हमें इसमें किस नंबर से मल्टीप्लाई करना है। तो यही कोशिएंट होता है और इसी से हमें इसमें मल्टीप्लाई करना होता है। तो चलो फिर मल्टीप्लाई करके देख लेते हैं। टू एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई करना है टू एक्स माइनस वन में, ये है हमारे पास two x minus one. Multiply करेंगे तो क्या मिलेगा देखो, टू टू ज़ा four, x square into x, x cube. फिर देखो ये माइनस है और ये प्लस है, तो plus into minus minus two x square one जा टू एक्स स्क्वायर, ठीक। तो ये चीज हम यहाँ पे राइट कर देंगे।
Four x cube minus two x square. अच्छा आपको पता है कि जब हम सब्ट्रैक्शन करते हैं तो साइन चेंज हो जाते हैं। जैसे ये प्लस है माइनस हो जाएगा, ये माइनस है प्लस हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा। देखो twelve x square two x square, तो बचेगा तो यहाँ पर टेन एक्स स्क्वायर। लेकिन देखो ये नंबर छोटा है और ये नंबर बड़ा है, बड़ा कौन? ट्वेल्व, ट्वेल्व का साइन क्या है? माइनस, तो यहाँ पर माइनस लिया जाएगा क्योंकि हम ऑलवेज बड़े नंबर का साइन लेते हैं। ठीक, इतना आप समझ गए? तो अगर आप इतना समझ गए हो तो फटाफट शेयर कर दो। अच्छा देखो इसके बाद क्या होगा, ये वाला अगला टर्म यहाँ पे राइट कर लेंगे प्लस फोर्टीन एक्स। ठीक, अब देखो अब हम क्या करेंगे, अब हम ये देखेंगे कि इसको किससे डिवाइड करें। तो ये जो माइनस टेन एक्स स्क्वायर है इसको हम इससे डिवाइड करेंगे फर्स्ट टर्म से, डिवाइजर के फर्स्ट टर्म से। तो ये हो गया टू एक्स। अब देखो टू फाइव जा टेन, माइनस आ जाएगा सबसे पहले, फाइव आ जाएगा, एक्स से एक पावर कट जाएगी तो आएगा माइनस फाइव एक्स। यानी कि नेक्स्ट जो हमारा क्वोशिएंट है वो कितना है, वो है माइनस फाइव एक्स। ठीक, क्लियर। अब इसी माइनस फाइव एक्स से इसमें हमें मल्टीप्लाई करना है, तो करते हैं फिर multiply. Minus five x into two x minus one. देखो सबसे पहले ये इसके साथ मल्टीप्लाई होगा, ऐसे माइनस है प्लस है तो minus into plus minus five two जा ten x into x x square. अब जब यहाँ मल्टीप्लाई होगा minus into minus plus five x one जा five x, clear, five x. तो अब हम यहाँ पे राइट कर लेंगे minus ten x square plus five x. Okay, अब सब्ट्रैक्शन करेंगे तो साइन चेंज होगा, क्या होगा? साइन चेंज, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, ये कैंसिल हो जाएगा। नंबर बड़ा है फोर्टीन तो इसका साइन लेंगे plus, fourteen minus five nine x, कितना नाइन। अगला टर्म क्या है हमारे पास, तो अगला टर्म है हमारे पास माइनस थ्री, कितना है माइनस थ्री, इसको हमने राइट कर लिया। अब हम इसमें यानी कि प्लस नाइन एक्स में हम डिवाइड करेंगे टू एक्स से, nine x divide by two x, x से एक्स कैंसिल हो जाएगा, नाइन में टू से डिवाइड करेंगे तो डेसिमल में आंसर आएगा। इससे अच्छा हम इसको ऐसे ही रहने दें नाइन बाई टू, इससे हमारा काम और आसान हो जाएगा। होगा क्या देखो आगे, ये ऐसे ही राइट कर लेंगे, अगला हमारे क्वोशेंट में हो जाएगा नाइन बाई टू, कितना हो जाएगा नाइन बाई टू, और इस नाइन बाई टू में हम मल्टीप्लाई कर देंगे टू एक्स माइनस वन। तो देखो होगा क्या, ये जब अंदर जाके मल्टीप्लाई होगा तो ऐसे होगा nine by two into two x plus into minus minus nine by two into one. तो देखो टू से टू कैंसिल हो जाएगा, इधर आ जाएगा नाइन एक्स और इधर आ जाएगा माइनस नाइन बाई टू। अब इसको यहाँ पे राइट कर देंगे, देखो कितना हो जाएगा, nine x minus nine by two. अब जब इनको सॉल्व करेंगे तो वो क्या आएगा वो देख लो। देखो सबसे पहले प्लस है माइनस हो जाएगा, माइनस है प्लस हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कितना, देखो ये बचेगा यहाँ पर plus nine by two minus three. क्या यही आंसर लिखेंगे क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं, इनको सॉल्व करके लिखेंगे। देखो सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे तो ये है plus nine by two minus three, cross multiplication करेंगे तो ये हो जाएगा नाइन माइनस टू थ्री जा six upon two, nine minus six आ जाएगा थ्री बाई टू। इसका आंसर होता है वन पॉइंट फाइव, लेकिन हम वन पॉइंट फाइव राइट नहीं करेंगे, हम राइट करेंगे थ्री बाई टू। तो सब मिटा देंगे और यहाँ पर कितना राइट कर देंगे, यहाँ पे राइट कर देंगे थ्री बाई टू। कितना राइट कर देंगे, थ्री बाई टू। देखो इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया था फाइंड द रिमाइंडर, तो यहाँ हमने रिमाइंडर फाइंड कर लिया है। हम यहाँ पे लिख सकते हैं remainder is equal to three by two answer. अब ये तो हो गया हमारा बाय डिवीजन मेथड। आप इसे चाहो तो राइट डाउन कर लो या फिर स्क्रीनशॉट ले लो। इसके बाद हम कराएंगे बाय फैक्टर मेथड, ठीक है। देखो अब हम इसे दूसरे मेथड से करेंगे बाय फैक्टर मेथड। तो उसमें सबसे पहले ये जानो कि ये जो हमारा जी एक्स है, जैसे ये हमारा जी एक्स है, g x is equal to two x minus one, तो जी एक्स हमेशा जीरो के इक्वल होता है। ये किसके इक्वल होता है, जीरो के। तो चाहे जीरो आप इस साइड में लिखो चाहे इस साइड में लिखो, मतलब लेफ्ट साइड में लिखो या राइट साइड में लिखो, आप लिख सकते हो। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि two x minus one is equal to zero, zero होता है, ठीक है। तो आप देखो क्या करेंगे, यहाँ से एक्स की वैल्यू फाइंड करेंगे, तो ये माइनस वन है, उधर जाके प्लस वन हो जाएगा, two x is equal to one, two को भी उधर भेजेंगे तो आ जाएगा x is equal to one by two, ठीक है। तो ये चीज हम डायरेक्ट बोलते हैं, since two x minus one is a factor then put x is equal to one by two, यानी कि ये चीज हमें देख के ही बताना है कि कितना आएगा वन बाई टू। वी गेट, तो इसको रखने पे क्या मिलेगा वो देखो, ये होता है ऐसे p x is equal to four x cube minus twelve x square plus fourteen x minus three. जहां पर एक्स है वहां पर आपको वन बाई टू रखना है, तो ये हो जाएगा p one by two is equal to four one by two whole cube minus twelve one by two whole square plus fourteen one by two minus three. ये हमने सारी वैल्यूज को क्या कर दिया, पुट कर दिया।
अब हम इनको सॉल्व करेंगे तो ध्यान से देखना, फोर वन का cube one, two cube eight minus twelve, one का square one, two square four plus fourteen into one by two minus three. अब ध्यान से देखना, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन। अब देखो रिमाइंडर क्या बचा वो ध्यान से देख लो, यहाँ पर बचेगा one by two minus three plus seven minus three. Okay, अब देखो ये हो जाएगा minus three minus three six. इसको थोड़ा और सॉल्व करेंगे, one by two plus seven minus six. अब देखो सेवन माइनस सिक्स करेंगे तो कितना बचेगा, वन बच जाएगा। कितना बच जाएगा, वन। सेवन माइनस सिक्स करोगे तो कितना बचेगा, वन। तो ये हो जाएगा फर्दर हमारे पास one by two plus one. अब इनको सॉल्व करेंगे तो देखो इसमें ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो ये हो जाएगा वन प्लस टू वन जा टू बाई टू, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू। अब ध्यान से देखना, चूंकि हमें छोटे मोटे कैलकुलेशन आते हैं तो हम इसको डायरेक्ट यहाँ पे लिख देंगे थ्री बाई टू। अब आपका मर्जी है, चाहे तो इतना वाला हिस्सा दिखाओ, चाहे तो इतना वाला हिस्सा रफ कर लो, क्योंकि आप क्लास नाइन में पहुंच गए हो तो मैक्सिमम कैलकुलेशन आपको रफ में करनी है, ये सारा कुछ आपको नहीं दिखाना है, ये अलग करके यहाँ पे लाके आंसर राइट कर देना है। तो मैं इन्हें मिटा देता हूँ। तो आपने क्या देखा कि पी वन बाई टू रखने पर इतना बच रहा है, थ्री बाई टू जो है वो रिमाइंडर है, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। हम फैक्टर थ्योरम से बड़े आसानी से बता सकते हैं कि रिमाइंडर कितना होगा। तो यहाँ से लास्ट में राइट करेंगे, so remainder is equal to three by two, और ये हमारा आंसर हो गया। तो मैंने आपको दोनों तरीके करके समझा दिए हैं, उम्मीद है आपको कोई ना कोई एक तरीका पसंद आया होगा। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको कौन सा तरीका पसंद आया, पहला या दूसरा या दोनों, ठीक है।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।